hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ 38 साइज़ के 4Tucks blouse की स्टिचिंग शेयर करूंगी। इसकी कटिंग का वीडियो मेरे चैनल पे पहले से है, मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो आपने अगर नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, तो आप ज़रूर देखिए। तो देखिए, सबसे पहले हम अपने बैक पार्ट को स्टिच करेंगे। तो ये जो हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर हमने अस्तर को इस तरीके से रखा हुआ है। तो हम अपने मेन फैब्रिक के सीधे तरफ अस्तर को रखेंगे। आप चाहें तो पिन लगा के इसको अच्छे से सेट कर लें। और देखिए, नीचे की तरफ से हमें इस पर सिलाई लगानी है, तो हम इस तरीके से बराबर रखेंगे अपने अस्तर को बीच के सेंटर से, और इस तरीके से एक फुट की मार्जिन से हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए, अब आपको इस तरीके से अस्तर को पलटना है और ऊपर से सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद हम इसको पलट के अच्छे से पिन से अटैच कर लेंगे और इस पर हम अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए, इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेना है। देखिए, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है अब हम उसको कट कर लेंगे। हमने जो इसमें पिन अटैच की थी हम उसको निकाल लेंगे। अब हम अपने टक्स का निशान लगाएंगे इसमें। तो देखिए, हम बड़े साइज़ का बना रहे हैं, तो हम बीच के सेंटर से साढ़े चार इंच पे निशान लगाएंगे और ऊपर के तरफ भी हम साढ़े चार इंच पे निशान लगाएंगे। और देखिए, दोनों तरफ से हाफ हाफ इंच पे निशान लगा लेना है आपको। इस तरीके से इसको डार्क कर देंगे हम और बीच से हम इसको फोल्ड करके दूसरी तरफ सेम निशान बना लेना है। ये बहुत ही इजी तरीका होता है दूसरी तरफ निशान ड्रॉ करने का। तो देखिए, इस तरीके से अब हम अपने टक्स पे सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए, इस तरीके से बीच के सेंटर से पकड़ना है कपड़े को और इस तरीके से सिलाई लगा लेना है। जैसा शेप हमने ड्रॉ किया था हमें वैसे ही सिलाई लगानी है। दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे।
तो देखिए हमने दोनों टक्स को स्टिच कर लिया है। तो देखिए हमारा जो बैक पार्ट है वो तैयार हो चुका है। अब हम अपने फ्रंट पार्ट को तैयार करेंगे। तो देखिए जो हमारे फ्रंट पार्ट का एक पार्ट है हम पहले उसको तैयार करेंगे। तो इसके चारों तरफ पहले हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमने इसको चारों तरफ से सिलाई लगा ली है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम उसको कट कर लेंगे। तो देखिए जो हमने चारों डाट के निशान लगाए हैं हम उस पर सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से। ये सिलाई लगाने से क्या होता है, जो हमारे डाट लगाएंगे तो हमारा जो अस्तर का फैब्रिक है वो कपड़े से निकलेगा नहीं, बिल्कुल कपड़े के साथ अटैच हो जाएगा। तो देखिए चारों डाट पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम अपने चारों टक्स को इस तरीके से स्टिच कर लेंगे जैसे हमने शेप लगाया था। आपको चारों डाट पे इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है और जो हम इसका सेकंड पार्ट तैयार करेंगे वो भी इसी तरीके से तैयार करेंगे। तो देखिए हमने दोनों पार्ट को तैयार कर लिया है और ये जो टक्स है वो बिल्कुल फिनिशिंग से आए हैं। अब हम अपने बेल्ट को तैयार करेंगे। तो देखिए जो बेल्ट है उसको भी हम वैसे ही तैयार करेंगे जैसे हमने बैक पार्ट को तैयार किया था। मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर को रखेंगे और नीचे की तरफ कमर से सिलाई लगा लेंगे। आप चाहें तो अपने फ्रंट पार्ट पर कमर पट्टी का भी यूज़ कर सकते हैं, पर हम कमर पट्टी का यूज़ नहीं कर रहे हैं इसलिए अपने बेल्ट को डायरेक्ट पलट रहे हैं। और इस तरीके से अस्तर को पलट के ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा बेल्ट तैयार हो गया है। अब हम इसको इस तरीके से पलट के चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हम उसको कट कर लेंगे।
तो देखिए जो हमारे दोनों बेल्ट है वो तैयार हो गए हैं। अब हम इसको फ्रंट पार्ट पे अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको फ्रंट पार्ट को रखना है और जो आपका बेल्ट है उसको इस तरीके से हल्का सा बाहर निकालते हुए आपको सिलाई लगानी है। तो देखिए मैं आपको बता दूं जो ये टक्स है उस टक्स को किस तरीके से फोल्ड करना है आपको। देखिए इस तरीके से आपको हल्का सा ऐसे फोल्ड करके आपको सिलाई लगानी है। तो देखिए ये जो नीचे का टक्स है हमारा उसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और ऊपर से बेल्ट को लगा लेंगे। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लेना है। तो देखिए कितने प्रॉपर शेप में हमारा बेल्ट लग के तैयार हो गया है। अब हम सेकंड पार्ट में भी ऐसे ही लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से बेल्ट को रखना है, नीचे वाले टक्स को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है। देखिए हमारे दोनों पार्ट तैयार हो गए हैं। अब इसमें हुकाई की पट्टी को लगाना है हमें, तो हम हुकाई की पट्टी तैयार करेंगे। तो देखिए हम राइट साइड अपनी हुक की पट्टी लगाएंगे। तो इस तरीके से पट्टी को पहले हम नाप लेंगे और हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए पट्टी को हम कट कर लेंगे। हुक और आई की पट्टी आप जिस तरफ भी लगाना चाहें उस तरफ लगा सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया हमने और ढाई इंच की हमने एक पट्टी तैयार कर ली है। तो देखिए पट्टी को हम एक तरफ से इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। आप चाहे तो डबल फोल्ड करके भी पट्टी को लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से हम अपने ब्लाउज के ऊपर पट्टी को रखेंगे। हाफ इंच की मार्जिन से हमको सिलाई लगाना है। आप चाहें तो इस पट्टी को ऊपर की तरफ इस तरीके से हाफ इंच पे फोल्ड कर सकते हैं। हम नीचे की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा रहे हैं। देखिए इस तरीके से। तो देखिए जो पट्टी है वो इस तरीके से पलटेगी हमारी। ऊपर की तरफ से हम एक सिलाई लगा लेंगे पट्टी पे। देखिए इस तरीके से। अब हम इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से सिलाई लगा लेना है आपको, इस तरीके से फोल्ड करके, डबल फोल्ड करके। तो देखिए हमने पट्टी को सिलाई लगा के तैयार कर लिया है। आप इस तरीके से तैयार कर लीजिए। अब हम अपनी आई की पट्टी को तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम इसको भी नाप के हाफ इंच एक्स्ट्रा लेके कट कर लेंगे। आई की पट्टी हमको तीन इंच की रखनी है। तो देखिए इस तरीके से तीन इंच पे निशान लगा के पट्टी को कट कर लेंगे। आई की पट्टी को हम हमेशा अपने मेन फैब्रिक से ही बनाते हैं। तो देखिए अस्तर के फैब्रिक को मेन फैब्रिक के ऊपर रख के कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से सिलाई लगा के पहले इसको बराबर कर लें।
अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। देखिए अब जो पट्टी को लगाएंगे वो पट्टी को हम इस तरीके से नीचे से हाफ इंच फोल्ड कर देंगे और ब्लाउज को उसके ऊपर रखेंगे और इस तरीके से बराबर करके सिलाई लगा लेना है आपको। तो देखिए पट्टी को इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे इस तरीके से और ऊपर से बराबर रख के सिलाई लगा लेना है आपको। तो देखिए इस पर हमको डबल सिलाई लगा लेना है एक फुट की मार्जिन से। अब जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको देखिए इस तरीके से कट कर लेंगे। तो देखिए हमारी जो आई की पट्टी है वो उनकी तैयार हो गई है। तो ये देखो हमारी दोनों पट्टियाँ बिल्कुल बराबर हैं, हमको इस तरीके से नाप लेना है। अगर आपकी कोई भी पट्टी छोटी बड़ी हो रही हो तो आप उसको इस तरीके से बराबर रख के गले के पास से कट कर लीजिए और बराबर कर लें। अब हम अपने शोल्डर को अटैच करेंगे। तो देखिए बैक पार्ट को इस तरीके से रखेंगे और अपने फ्रंट पार्ट को उसके ऊपर रखेंगे और शोल्डर को अटैच कर लेंगे हाफ इंच की मार्जिन से। देखिए इस तरीके से। दूसरी तरफ के शोल्डर पे भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है। देखिए इस तरीके से। ऊपर की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हम उसको कट कर देंगे और साइड से भी कट कर लीजिए अगर आपका जो कपड़ा छोटा बड़ा हो रहा हो शोल्डर के पास से। तो देखिए इस तरीके से नाप के बिल्कुल बराबर कट कर लेना है आपको। दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से बराबर रख के शोल्डर के पास से हमको कट कर लेना है अगर हमारा कपड़ा छोटा बड़ा हो रहा है तो। देखिए इस तरीके से। तो देखिए हमने अपने बैक और फ्रंट पार्ट को अटैच कर लिया है। अब हम अपने स्लीव्स को तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरीके से सीधी रखेंगे हम अपने स्लीव्स को, उसके ऊपर हम अपने अस्तर को रखेंगे। ये हमारा सीधे तरफ है फैब्रिक का और इस तरीके से अपने अस्तर को रखना है। और देखिए इस तरीके से हमें हाफ इंच की मार्जिन से सिलाई लगा लेना है। देखिए इस तरीके से हम अपने अस्तर को पलटेंगे, ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेंगे। जैसे हमने अपने बैक पार्ट को पलटा था सेम वैसे ही पलट के सिलाई लगा लेना है हमको। अब हम इसको इस तरीके से अच्छे से सेट करके चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे। हमें अपनी दूसरी स्लीव्स को भी ऐसे ही तैयार कर लेना है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हम उसको कट कर लेंगे।
तो ये देखिए हमारी जो स्लीव्स है इस तरीके से तैयार हो गई है। हाफ इंच की इसमें गोलाई भी हमने कट करके रखी हुई थी पहले से ही। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो दोनों स्लीव्स है वो बन के तैयार हो गई है। अब हम इसको अपने ब्लाउज़ में अटैच करेंगे। तो देखिए हमें अपने ब्लाउज को इस तरीके से रखना है और स्लीव्स पे हमको बीच का सेंटर लगा लेना है और पिन से उसको हम अटैच कर देंगे बीच के सेंटर पे। देखिए इस तरीके से, और इसको हम इस तरीके से गोलाई से नाप लेंगे और इसको यहाँ से हमें सिलाई शुरू कर देना है एक तरफ से। दोनों पार्ट को बिल्कुल बराबर रखना है, स्लीव्स को हमको खींचना नहीं है। तो देखिए हमारी स्लीव्स अटैच हो चुकी है। हम दूसरी तरफ भी इसी तरीके से अपनी स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने अपने दोनों तरफ स्लीव्स को जॉइंट कर लिया है। अब हम इसमें फिटिंग लगाएंगे। तो देखिए फिटिंग कैसे लगाना है हमको, बीच के सेंटर से हम दोनों पार्ट को बराबर करके सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से बीच के सेंटर से दोनों पार्ट को हमको बिल्कुल बराबर करके सिलाई लगाना है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा हम उसको कट कर देंगे। हमें अपने दूसरे पार्ट पे भी इसी तरीके से सिलाई लगा लेना है। अगर आप बीच के सेंटर से दोनों पार्ट को बराबर रख के फिटिंग लगाएंगे तो आपकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आएगी और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी फिटिंग में आपको। इस तरीके से सिलाई लगा के हम अपने ब्लाउज को पलट लेंगे। तो देखिए हमने हमारे ब्लाउज को उल्टा कर लिया है और दोनों पट्टी को हम बिल्कुल बराबर रखेंगे और बीच के सेंटर से हम अपने फिटिंग का नाप लगाएंगे। तो देखिए साढ़े नौ इंच पे हम अपना नाप लगाएंगे। यहाँ पे फोर्थ पार्ट लेना है आपको आपके चेस्ट का और कमर का भी हमको फोर्थ पार्ट लेके निशान लगा लेना है। दूसरी तरफ भी देखिए इस तरीके से फिटिंग का निशान लगाएं, बिल्कुल बराबर रख के लगाएं बीच के सेंटर से। देखिए इस तरीके से हम अपने स्लीव्स का नाप भी वैसे ही लगा लेंगे। दूसरे स्लीव्स पे भी हमें इसी तरीके से नाप लगा लेना है। अब हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से बिल्कुल बराबर रख के सिलाई लगाना है हमको दोनों तरफ। दूसरी तरफ भी ऐसे ही फिटिंग लगा लेंगे हम।
अब हम अपने ब्लाउज को सीधा कर लेंगे। देखिए हमने हमारे ब्लाउज पे फिटिंग लगा ली है। अब हमें इसके गले को तैयार करना है। तो देखिए हम इसमें थ्रेड पाइपिंग का यूज़ कर रहे हैं। हमने अपनी पाइपिंग बना के रखी हुई है। तो इस तरीके से हाफ इंच बाहर की तरफ निकाल के इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे हम। देखिए इस तरीके से आपको रखना है पाइपिंग को और इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी पूरी पाइपिंग लग के तैयार हो गई। आपको भी इसी तरीके से बिल्कुल शेप में फिनिशिंग से पाइपिंग को लगा लेना है इस तरीके से। तो देखिए एक्स्ट्रा पाइपिंग जो है हमारी उसको हम कट कर देंगे। देखिए इस तरीके से। अब हमको इस तरीके से फोल्ड करना है अपनी पाइपिंग को और उसके ऊपर से सिलाई लगा लेना है। तो देखिए डबल फोल्ड करते हुए अच्छे से कपड़ा सेट हो जाए हमारा। इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे हम। बिल्कुल फिनिशिंग से कपड़े को फोल्ड करते जाएं और पाइपिंग को बनाते जाएं। तो देखिए हमारी जो थ्रेड पाइपिंग है वो हमने लगा ली है और ये देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारी पाइपिंग लग के तैयार हो गई है।
तो फ्रेंड्स, हमारा जो ब्लाउज़ है वो बन के पूरी तरीके से तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत ही इजी तरीके से 4Tucks blouse की स्टिचिंग सिखाई है और कटिंग का वीडियो भी मेरे चैनल पे है, आप उसको देख सकते हैं। मैंने उसमें बहुत ही इजी तरीके से कटिंग सिखाई है। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाला हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में।